हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv coaching classes पर स्वागत है। और class-12 Chemistry NCERT में चैप्टर सेवन में लगभग 50 से 60 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पर मैं आपको समझाने वाला हूँ। वन लाइन फैक्ट भी यहाँ पर ऐड किया है मैक्सिमम। और ये जो आपका एमसीक्यू क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, तो ये आपको तैयार कर लेना है। और वन लाइन फैक्ट के भी क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चनों को तैयार करना है। इससे बाहर ऑब्जेक्टिव ना तो अभी तक कभी आया है और ना ही कभी आएगा। कुछ बच्चे ट्वेल्थ के बाद कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करते हैं, आईआईटी जेई की तैयारी करते हैं, नीट की तैयारी करते हैं, तो उनके लिए भी ये ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन बहुत हेल्पफुल हैं। अब इसमें प्यारे बच्चों जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं उसमें रीजन तो मैं नहीं बताऊंगा, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चन का रीजन अभी बता पाना एक साथ संभव नहीं है, क्योंकि यहाँ पर 50 से 60 क्वेश्चन आपको बताने जा रहा हूँ। और सभी प्रश्नों को आपको नोट डाउन कर लेना है। और इनका जो ऑब्जेक्टिव टाइप है प्यारे बच्चों, इसको मैं टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा। तो प्लीज़ यदि अभी तक आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक पे मिल जाएगा। टेलीग्राम में most important question twelfth class के, अदर क्लास इलेवेंथ क्लास के भी वहाँ पे अपलोड किए जा रहे हैं, तो वहाँ पे आप ज्वाइन करें ताकि वहाँ पर आपको सभी विधिवत जो भी मैं सेंड करता हूँ यहाँ पे आपको नहीं मिल पाता यूट्यूब पे, तो वहाँ पे मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं प्यारे बच्चों। और पहला क्वेश्चन है आज का, क्लोरीन विरंजन गुण निम्न में से एक ही उपस्थित में ही हो सकता है। मतलब क्लोरीन का विरंजन गुण किसके उपस्थिति में होता है प्यारे बच्चों? चार ऑप्शन है, शुष्क वायु, नमी, सूर्य का प्रकाश और शुष्क ऑक्सीजन। चार ऑप्शन में राइट आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है प्यारे बच्चों नमी, यानी क्लोरीन नमी के उपस्थिति में विरंजन का कार्य करता है। किसकी उपस्थिति में? नमी के उपस्थिति में विरंजन का कार्य करता है। मतलब विरंजन का मतलब कलर को हटाना। अगला क्वेश्चन है आपका, हीलियम, आर्गन, क्रिप्टॉन, जेनान में से कौन सा तत्व सबसे कम संख्या में यौगिक बनाता है? निम्नलिखित में से कुछ क्वेश्चन रिपीट भी होंगे, इसलिए आप लोगों को थोड़ा सा मैनेज करना है, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चन लिखते टाइम में कुछ रिपीट भी हो जाते हैं। तो हीलियम, आर्गन, क्रिप्टॉन, जेनान में से कौन सा तत्व सबसे कम यौगिक बनाता है? इसका राइट आंसर आपको बताना है, ठीक है। दूसरे का इसका राइट आंसर है प्यारे बच्चों हीलियम। क्या? हीलियम सबसे कम यौगिक बनाता है। चमकीले विद्युत विज्ञापनों में किस गैस का उपयोग किया जाता है? विज्ञापन करते हैं तो किस गैस का प्रयोग करते हैं, ये चीज आपको बताना है। जिनान है, आर्गन है, नियान है, हीलियम है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, नियान।
मोनाजाइट स्रोत है, मोनाजाइट स्रोत है किसका है? नियान का, आर्गन का, क्रिप्टॉन का, हीलियम का। बताना, चार ऑप्शन में राइट आंसर बताना है। तो राइट आंसर है प्यारे बच्चों मोनाजाइट से हीलियम प्राप्त किया जाता है, मतलब मोनाजाइट स्रोत है कहां से? हीलियम से। निम्नलिखित में से कौन से अवयवों की सीधी अभिक्रिया से प्राप्त नहीं होती, मतलब कौन से अवयव सीधी अभिक्रिया से प्राप्त नहीं किए जा सकते? X E F two, X E F four, X E O three, X E F six. चार ऑप्शन है पांचवें क्वेश्चन का, और पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर है प्यारे बच्चों option number A X E F two. कौन सा हैलाइड न्यूनतम स्थायी है जिसका अस्तित्व संदेहात्मक है? पहला है सी एल फोर, यहाँ पर जी ई आई फोर है, एस एन आई फोर है, और प्यारे बच्चों फिर है पी बी आई फोर. चार ऑप्शन में राइट आंसर आपको बताना है। सी आई फोर है ये, यहाँ पे सी आई लिखना है आपको, सी आई फोर, ठीक है। चार ऑप्शन में राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर है option number D P B I four. क्या? P B I four. अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्न में से तीव्रतम अम्ल कौन सा है? तीव्रतम अम्ल बताना है। H B R, H C L, H F, H I, कौन सा तीव्रतम अम्ल है? सातवें का क्वेश्चन का बताना आंसर। तो तीव्रतम अम्ल है एच आई। जो जितना आसानी से एच पॉजिटिव आयन दे सकता है वो उतना तीव्र अम्ल होता है, तो एच आई तीव्र अम्ल है। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक विद्युत ऋणी है? क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। सबसे ज्यादा विद्युत ऋणी बताना प्यारे बच्चों, तो फ्लोरीन सबसे ज्यादा विद्युत ऋणी होता है। कौन सा हैलोजन कमरे के ताप पर ठोस अवस्था में रहता है? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। चार ऑप्शन बताना है, चार ऑप्शन में राइट आंसर। कौन सा कमरे के ताप पर ठोस अवस्था में? तो आप लोग आयोडीन देखे भी हैं प्यारे बच्चों, तो जो आयोडीन होता है वो कमरे के ताप पर ठोस अवस्था में पाया जाता है। इलेक्ट्रॉन बंधुता अधिकतम होती है, किसकी सर्वाधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है? राइट आंसर बताना है। दसवें का ऑप्शन नंबर है बी, क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे अधिक पाई जाती है। किसकी? क्लोरीन की। अगला है हैलोजन परमाणु के बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होता है? एस में कितने इलेक्ट्रॉन? तो दो इलेक्ट्रॉन भरेंगे। और पी में कितना होता है प्यारे बच्चों? तो पी में होता है पांच इलेक्ट्रॉन। कितने इलेक्ट्रॉन? पांच इलेक्ट्रॉन होता है। तो option number A correct answer हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में सबसे अधिक क्षारीय गुण प्रदर्शित करने वाला तत्व, सबसे ज्यादा चार में से कौन सा क्षारीय गुण ज्यादा? Fluorine, chlorine, bromine, bromine, iodine. तो क्षारीय गुण सबसे ज्यादा आयोडीन का होता है। किसका होता है? आयोडीन का होता है। सबसे प्रबल अपचायक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यानी तेरहवें नंबर का आपको बताना है सबसे प्रबल अपचायक। तो सबसे प्रबल अपचायक यही है प्यारे बच्चों, ठीक है। सबसे अधिक जो क्षारीय गुण दर्शाएगा वो सबसे प्रबल। निम्नलिखित में से दुर्बल अम्ल है, दुर्बल अम्ल और प्रबल अम्ल इसमें से ही बताना है। अभी एक आपने देखा था प्रबल अम्ल, तो प्रबल अम्ल एच आई था, तो दुर्बल अम्ल कौन सा हो जाएगा? चौदह नंबर का ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा एच एफ। क्या हो जाएगा? H F, hydrogen fluoride.
अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीकारक गुण सबसे अधिक होता है I two, B R two, F two और सी एल टू। अपचायक गुण आई टू में पाया जाता है, तो ऑक्सीकारक किसमें? फ्लोरीन, उल्टा होता है सबसे ऊपर वाले तत्व में, फ्लोरीन में सबसे ज्यादा अपचायक गुण होता है, सॉरी ऑक्सीकारक गुण होता है। किस सक्रिय गैस का अष्टक पूर्ण नहीं है? हीलियम, नियान, आर्गन, क्रिप्टॉन, बताना सोलह नंबर का। तो हीलियम प्यारे बच्चों, हीलियम में आठ इलेक्ट्रॉन है नहीं तो अष्टक कहां से पूर्ण होंगे? पहले कोष में दो इलेक्ट्रॉन होता है। कौन सा हैलोजन ऊर्ध्वपातित होता है? ऊर्ध्वपातित मतलब बिना द्रव में बदले सीधे गैस अवस्था में बदल जाना। कौन सा हैलोजन ऊर्ध्वपातित होता है? सत्रह नंबर का आयोडीन। क्या? आयोडीन, नमक। के आई के घोल में आई टू सुगमता से घुलकर क्या बनाती है? के आई के घोल में यदि आई टू मिलाया जाए तो क्या बनेगी प्यारे बच्चों? तो के I three बनेगा, ऑप्शन नंबर डी, के I three बनेगा। दमा के मरीजों के लिए श्वसन में प्रयुक्त गैस जिसे ऑक्सीजन में मिलाते हैं, उन्नीसवें नंबर का राइट आंसर बताना है, तो वो है हीलियम। हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है दमा के रोगियों के लिए श्वसन हेतु। डीकन विधि का उपयोग किसके निर्माण में किया जाता है? विरंजक चूर्ण, क्लोरीन, नाइट्रिक अम्ल, एच टू एस ओ फोर। तो राइट आंसर है क्लोरीन बनाने की विधि में डीकन विधि का प्रयोग करते हैं। समुद्री घास निम्न के औद्योगिक निर्माण का स्रोत है क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, फ्लोरीन। इक्कीस नंबर का है राइट आंसर बताना है आयोडीन। क्या? आयोडीन। और कौन सा हाइड्राइड द्रव अवस्था में पाया जाता है? कौन सा हाइड्राइड? तो आपका एच एफ जो होता है वो द्रव अवस्था में पाया जाता है। कौन सा? एच एफ। अब हमारा वन लाइनर है प्यारे बच्चों, वन लाइनर है जो कि फटाफट आप तैयार करेंगे, ठीक है। चलिए बाईस क्वेश्चन हो चुके हैं आपके, देख सकते हैं। इसके बाद अभी तीस क्वेश्चन कम से कम करने हैं, फटाफट शुरू करते हैं। एन टू ओ किस प्रकार का ऑक्साइड है प्यारे बच्चों? तो उदासीन है। कैसा है? एन टू ओ किस प्रकार का ऑक्साइड? तो उदासीन है। कैरो अम्ल का रासायनिक सूत्र एच टू एस ओ फाइव। क्या? H two S O five. समूह सोलह के तत्वों को कहा जाता है कैल्कोजन और समूह सत्रह के तत्वों को हैलोजन, ठीक है, और समूह अठारह के तत्वों को एरोजन। अक्रिय गैस, निष्क्रिय गैस, दुर्लभ सॉरी आप उत्कृष्ट गैस समूह अठारह के तत्वों को कहा जाता है। सर्वोच्च इलेक्ट्रॉन बंधुता पाई जाती है क्लोरीन की और ऋण विद्युतता फ्लोरीन की, ये चीज आपने पढ़ लिया। नमी में उपस्थित क्लोरीन किसका कार्य करती है? तो विरंजक का कार्य करती है, कलर हटाने का कार्य करती है, विरंजक का कार्य करती है। वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो हीलियम गैस हल्की होती है तो हीलियम गैस प्रयोग किया जाता है। पहले हाइड्रोजन गैस प्रयोग किया जाता था, लेकिन आप सबको पता होगा कि हाइड्रोजन जो होता है वो ज्वलनशील है, इसलिए हाइड्रोजन गैस का प्रयोग अब नहीं किया जाता। किसका किया जाता है प्यारे बच्चों? हीलियम का प्रयोग किया जाता है। सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता रखने वाला तत्व कौन है? तो सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता रखने वाला तत्व तो क्लोरीन है। क्या? क्लोरीन। हाथी दांत तेल आदि के विरंजन में किस गैस का उपयोग किया जाता है? ओजोन का प्रयोग करते हैं हाथी दांत तेल आदि का विरंजन करने के लिए। एक प्रतिक्लोर का नाम बताना आपको, तो एस ओ टू, क्या? Sulphur dioxide.
अमोनियम लवण क्षारीय नेसलर अभिकर्मक से क्रिया करके किस रंग का अवक्षेप देता है? तो भूरा रंग। कैसा प्यारे बच्चों? भूरा रंग। प्रशीतन में किस गैस का उपयोग होता है? तो अमोनिया का प्रयोग होता है। किसका होता है? तो अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। जल का घनत्व किस ताप पर सर्वाधिक होता है? तो चार डिग्री सेल्सियस पर। किस ताप पर? चार डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व सर्वाधिक होता है। पराबैंगनी किरणों से पृथ्वी की रक्षा कौन करता है? तो ओजोन परत करता है। कौन करता है? ओजोन परत। चलिए अगला क्वेश्चन है, मार्शल अम्ल का सूत्र H two S two O eight, H two S two O eight, क्या? H two S two O eight Marshall अम्ल का सूत्र है। सामान्य ताप पर ब्रोमीन किस अवस्था में पाया जाता है? तो द्रव अवस्था में पाया जाता है। ठीक है, किस अवस्था में? द्रव अवस्था में। विरंजक चूर्ण का नाम C S C A O C L two, इसका सूत्र होता है calcium chloro hypochlorite, calcium chloro hypochlorite. ठीक, रेडियो एक्टिव हैलोजन का नाम बताना है, एस्टाटीन। क्या प्यारे बच्चों? एस्टाटीन। रेडियो एक्टिव हैलोजन का नाम एस्टाटीन। विद्युत बल्ब में नाइट्रोजन के साथ किस उत्कृष्ट गैस को भरा जाता है या उपयोग किया जाता है? तो है प्यारे बच्चों आर्गन। क्या? आर्गन। आर्गन का प्रयोग किया जाता है। कैंसर के उपचार में उपयोग आने वाली उत्कृष्ट गैस का नाम बताना है आपको, तो रेडान का प्रयोग किया जाता है। किसका? रेडान का प्रयोग किया जाता है कैंसर के उपचार में। कार्नेलाइट का सूत्र लिखिए, K C L M G C L two into six H two O. क्या? K C L M G C L two into six H two O. Carnallite का सूत्र है प्यारे बच्चों K C L M G C L two into six H two O. Fluorine किस उत्कृष्ट गैस के साथ क्रिया करती है? तो जेनान के साथ। किसके साथ? जेनान के साथ करती है क्रिया। वायुमंडल में किस उत्कृष्ट गैस की उपलब्धता सर्वाधिक है? उत्कृष्ट गैस की उपलब्धता यहां पर पूछी गई है। आप ये मत सोच लेना कि नाइट्रोजन गैस कर दो। नाइट्रोजन की सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, मतलब उपस्थिति है, लेकिन उत्कृष्ट गैस में से आर्गन है सबसे ज्यादा। ठीक है, समुद्री शैवाल किस हैलोजन का मुख्य स्रोत है? तो आयोडीन का। समुद्री शैवाल किस हैलोजन का मुख्य स्रोत है? तो आयोडीन का। एक्स ई एफ सिक्स का आकृति क्या होता है प्यारे बच्चों? तो विकृत अष्टफलकीय। एक्स ई एफ सिक्स की आकृति क्या है? विकृत अष्टफलकीय। विज्ञापनों के लिए सर्वाधिक किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो नियान का करते हैं प्रयोग। किसका? नियान का प्रयोग किया जाता है। आगे देखते हैं ओलियम का सूत्र H two S two O seven, oleum का H two S two O seven और मार्शल अम्ल H two S two O eight. हास्य गैस का सूत्र बताना है तो एन टू ओ। क्या? N two O. Metaphosphoric, metaphosphoric अम्ल का सूत्र एच पी ओ थ्री। क्या? H P O three. Sulphuric अम्ल के औद्योगिक निर्माण में प्रयुक्त उत्प्रेरक क्या होता है? Vanadium pentoxide, B two O five, B two O five. P four अणु की संरचना है चतुष्फलकीय। पी फोर अणु की संरचना कैसी होती है? चतुष्फलकीय। एन टू ओ अणु की संरचना कैसी होती है प्यारे बच्चों? रेखीय। कैसी होती है? रेखीय। पी सी एल फाइव अणु की संरचना कैसी होती है? त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय, त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय।
एस एफ सिक्स अणु की संरचना कैसी होती है? तो अष्टफलकीय। कैसी होती है? अष्टफलकीय। एस एफ फोर अणु की संरचना तो त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय, त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय। एक्स ई ओ थ्री में किस प्रकार का संकरण पाया जाता है? तो एस पी थ्री प्रकार का संकरण पाया जाता है। किस प्रकार का संकरण? एस पी थ्री प्रकार का संकरण पाया जाता है। फ्लोरीन की ऑक्सीकरण अवस्था कितनी है? तो माइनस वन। फ्लोरीन की ऑक्सीकरण अवस्था कितनी है? माइनस वन है। कौन सी उत्कृष्ट गैसें यौगिक का निर्माण नहीं करती? तो हीलियम, नियान और आर्गन, ये है जो ये जो यौगिक का निर्माण नहीं करते। तो इस प्रकार से आपके 50 प्लस क्वेश्चन, लगभग लगभग 60 क्वेश्चन आपके कंप्लीट हुए हैं। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इन सभी प्रश्नों को अच्छे से तैयार कर लेंगे। और प्यारे बच्चों, इसी प्रकार हम आपके लिए वीडियो लाते रहते हैं, इसलिए चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लें। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।